नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राज, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Electric locha. तो आप देख सकते हैं हमारे पास आज यह cooler ki motor है, cooler की किट जो सस्ती वाली है चार सौ साढ़े चार सौ रुपए की, और करीब करीब ये एक सीजन चली हुई है। एक सीजन चलने के बाद यह बंद हो गई है। आज हम इसको खोल के देखेंगे कि इसमें क्या हुआ है। हमें पता है कि सस्ती मोटर में aluminium wali winding आती है, लेकिन aluminium wali winding इतनी खराब नहीं होती है जितना कि हम सभी समझते हैं उसको। और मेरे सामने तो आज तक aluminium wali winding फूकी हुई निकली नहीं है। aluminium wali winding दोस्तों मोटरों में आना कोई नई बात नहीं है, शुरू से ही आ रही है। पहले आती थी कंप्रेसरों में, एसी के कंप्रेसर कुछ कंपनियां हैं, जैसे मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन उनमें aluminium की ही winding आती थी और लेकिन बहुत ही अच्छी उनकी परफॉर्मेंस होती थी। कॉपर वाली winding से ज्यादा अच्छी उनकी परफॉर्मेंस होती थी कंप्रेसरों की। फ्रिज में भी आती है और एसी में भी आते हैं, अभी भी आते हैं aluminium के कंप्रेसर और बहुत ही अच्छे चलते हैं। तो दोस्तों आप देखें कि आपके सामने इस मोटर को हम खोलते हैं और बड़ी आसानी से इसको ठीक करके दिखाते हैं। और आप भी इस तरह से अगर आपकी aluminium की motor है या लेनी है या ले सकते हैं उसको, और आपको छोटा सा काम करना है जो वीडियो के बीच में मैं आपको बताऊंगा, उसके बाद आपकी मोटर चलेगी एकदम बढ़िया। एक सीजन के बाद वो बंद नहीं होगी और कई साल तक चलेगी, जैसे कॉपर वाली मोटर चलती है। तो आप हमारी वीडियो को पूरा देखें तभी आपको पूरी अच्छी तरह समझ आएगा। तो शुरू करते हैं साथियों, मोटर को खोल लेते हैं। तो साथियों आप देख सकते हैं कि यह मोटर है और इसमें इस तार में कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, कंटिन्यूटी नहीं आ रही तो चलेगी नहीं। ये देखिए यहाँ आ रही है और यहाँ नहीं आ रही है, तो यह चलेगी नहीं। और तो हम इसको फटाफट खोल देते हैं। तो आप देख सकते हैं साथियों नट सारे खुल गए हैं। अब हम इस कैपेसिटर को पहले खोल देंगे। बंद मोटर का कभी भी भरोसा ना, भरोसा ना करें। कैपेसिटर को पहले आप शॉर्ट करके देख लें कहीं वह चार्ज तो नहीं है। कभी-कभी बंद मोटर में कैपेसिटर चार्ज रह जाते हैं, उससे करंट लग सकता है, तो इस सावधानी को रखें पहले याद में। तो आप देख सकते हैं साथियों चार एम एफ टी का कैपेसिटर है जो होता ही है cooler में। और हम इसकी पहले दोनों स्लीव निकाल देंगे दोनों ही तारों से, ताकि हमारा ढक्कन खुलने में कोई परेशानी ना हो। और उसके बाद हम इसको आराम से इस तरह से खोल लेंगे।
तो साथियों, जैसा आप देख सकते हैं कि यह मोटर कहीं से भी आपको जली हुई नजर नहीं आ रही है। ये देखिए, कहीं से भी जली नहीं है। तो आपने देखा साथियों, ये कहीं से भी मोटर जली नहीं है। तो अब हम इसको स्टेटर निकाल लेते हैं और इसको अलग कर देते हैं। तो इसकी winding में साथियों आपको सावधानी क्या बरतनी है कि पहले सबसे पहले आप इसका धागा काट दें। आप इसमें बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, क्योंकि एल्यूमिनियम की तार थोड़ी सी सॉफ्ट होती है, तो सॉफ्ट होने के कारण यह आसानी से टूट सकती है। तो इसलिए इसकी लीड वगैरह को ज़्यादा हिलाएं डुलाएं ना, जब तक कि आप इनको हटा ना लें। तो धागे को बिल्कुल आराम से खोल दें। तो इसके बाद साथियों आपने क्या करना है, हाँ ये देखिए, तो हमें ज़्यादा कुछ करना भी नहीं पड़ा है इसमें। और यह आप देख सकते हैं कि यह तार यहाँ से टूटी हुई निकली है, यह तार यहाँ से टूटी हुई निकली है। तो एल्युमिनियम की तार में यही होता है साथियों। और ये टूट क्यों जाती है, क्योंकि कूलर में थोड़ी बहुत लीड वगैरह हिलती है और हिलने से ये एल्युमिनियम की तार ज़्यादा मजबूत नहीं होती है और ये टूट जाती है। तो आप देख सकते हैं साथियों कि हम पहले यही चेक करेंगे कि हमारी कंटिन्यूटी आती है कि नहीं आती है। तो इसके बाद मैं बताऊंगा कि आपको इसमें करना क्या है, ये जो दोबारा ना खराब हो। तो हम साथियों पहले इसकी कंटिन्यूटी चेक कर लें कि बाकी तारों के साथ इसकी कंटिन्यूटी बोलती है या नहीं बोलती है। तो हम इसको चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रही है, ये आप देख सकते हैं।
कि यहाँ कंटिन्यूटी आ रही है। हम चारों ही तारों की आपस में कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे। ज़्यादा सर्द इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं खपाएँगे कि कौन सी तार किसकी है। बस ये देख लेंगे कि आपस में सभी बोलती हैं कि नहीं बोलती है। बाकी जो कैपेसिटर और मेन मैं बाद में आपको चेक करना सिखा दूँगा कैसे चेक करते हैं। तो अभी हम बस ये देखेंगे कि सारी तारें इसकी आपस में बोलनी चाहिए बस। तो तो आप यहाँ मीटर में देखें साथियों जरा। तो यह देखिए, ये दोनों तारों की 370 ओम्स आ रहे हैं और ये आपस में शॉर्ट है और ये 214 ओम आ रही है और ये सारी तारें ही हमारी आपस में साथियों बोल रही हैं, यानी कंटिन्यूटी आ रही है। तो हम इसको आराम से जोड़ देंगे, उसके बाद इसमें धागा बाँध देते हैं। तो इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि इसमें करना क्या है जो ये दोबारा ना खराब हो। वीडियो को अच्छी तरह समझने के लिए साथियों पूरा देखें। यह तार टूटी है इसकी, तो इसको हम इस तरह से लपेट देंगे। तो इसको आराम से लपेटे साथियों। एल्यूमिनियम की तार में यही कमी होती है कि टूटती बड़ी जल्दी है। इसको वापस से हम पतली स्लीव के अंदर डाल देंगे और ऊपर से हम ये मोटी स्लीव चढ़ा देंगे।
तो साथियों, ये हमने धागा ले लिया और हम इस धागे को अब इसमें बाँध देते हैं। दूसरा धागा ले लिया हमने और इसमें आपको ये ध्यान रखना है धागा बांधते समय कि धागे पे ज़्यादा ज़ोर से नहीं खींचना धागे को। धागे को आराम से खींचना, नहीं तो कोई और तार टूट जाएगी। थोड़ी सॉफ्ट होती है, थोड़ा आराम से काम करना होता है इसका। तो ये हम पहले साथियों धागा बाँध देते हैं और फिर आपको इसके बारे में एक ज़रूरी बात बताएँगे कि आप इसमें क्या करें तो फिर ये ख़राब नहीं होगी winding इसकी। तो आपने देखा साथियों, धागा हमने इसमें बाँध दिया है। यहाँ देख सकते हैं आप, इन्होंने कितना ढीला ढीला धागा बांधा हुआ है और यहाँ हमने थोड़ा इससे टाइट एकदम बढ़िया धागा बाँध दिया है। तो अब इसमें मेन बात यह है साथियों बताने वाली, इसमें साथियों मेन बात बताने वाली ये है कि ये जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि यह मोटर सस्ती होती है, तो सस्ती होने के कारण इसमें कोई भी काम ढंग से नहीं किया जाता है। इसमें धागा भी देखिए जल्दी जल्दी में ढीला ढीला बाँध दिया जाता है और इसमें वार्निश नहीं की जाती है। सबसे बड़ी बात है इसमें वार्निश नहीं की जाती है और वार्निश ना करने के बावजूद बावजूद भी यह जो है अच्छी चल जाती है। अगर हम कॉपर वाली मोटर में वार्निश ना करें तो आपको पता होगा कि कॉपर ज़्यादा रिएक्टिव है aluminium के कंपैरिजन में, तो कॉपर की winding उल्टा जल्दी खराब हो जाएगी अगर हम इसको ऊपर से वार्निश ना करें तो वह जल और जल्दी खराब होगी इससे। और कॉपर में थोड़ी हार्डनेस होती है तो वाइब्रेशन भी इसमें ज़्यादा होगी, वाइब्रेशन की वजह से कॉपर की मोटर जल्दी फूक जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें कहीं भी वार्निश नहीं की हुई है। अगर आप मोटर में रिपेयर करने के बाद या नई खरीदने के बाद भी अगर आप मोटर में वार्निश कर देते हैं तो यह एकदम बढ़िया चलेगी। धागा थोड़ा सा अगर ढीला है तो टाइट करके इसको थोड़ा बाँध दें, इसी के ऊपर एक और धागा बाँध दें और वार्निश कर दें अच्छी तरह से, फिर यह एकदम से ठीक चलेगी। इसमें कोई प्रॉब्लम आपको कई सालों तक नहीं आएगी, ये फूकती नहीं। आपने देखा आप कभी भी मोटर खोलोगे एल्यूमिनियम वाली winding की तो फुकी हुई नहीं निकलेगी, वो कहीं ना कहीं से ब्रेक हो जाएगी, कोई तार टूट जाएगी। वही आपको कनेक्शन खोल के बारीकी से देख लेने हैं और वह तार जोड़ देनी है और वह ठीक हो जाएगी। अब हम इसकी चारों तारें चेक कर लेते हैं कि चारों में कंटिन्यूटी आ रही है या नहीं आ रही है। तो हम इसको यहाँ हमने बीप मोड पे लगा ली है इसको, डायोड और बीप मोड एक ही है इसमें। तो इन दोनों तारों में देखेंगे ये आ रही है और इसके साथ इसकी देखेंगे तो यहाँ भी आ रही है और इसके साथ इसकी देखेंगे तो यहाँ भी आ रही है। तो आपने देखा साथियों कि ये मोटर ठीक हो गई है। अब हम इसको फिट कर देते हैं, फिर आपको बताएंगे कि ये चारों तारें एक ही कलर की है और एक ही साइड से हमने निकाल दी। अगर एक ही साइड से निकल गई है या पहले से किसी ने कैपेसिटर हटा दिया तो आप कैसे पता लगाएं कि कौन सी तार में कैपेसिटर लगेगा और कौन सी तार मेन में लगेगी, यह भी हम आपको इसमें बताएंगे। तो इस मोटर को पहले फिट कर देते हैं, फिर हम बताते हैं। तो साथियों देखा आपने, हमने मोटर को फिट कर लिया है और अब हम आपको सिखाएंगे कि इसके तो मोटर के चारों तार ही एक जैसे कलर के हैं। अब हम आपको बताएंगे कि इसमें मेन कौन सी है और कैपेसिटर की कौन सी तार है, तो कैसे पहचाने। तो आपने इस तरह से कोई भी मल्टीमीटर ले लेना है। अगर आप मल्टीमीटर यूज नहीं कर सक-, करते तो आप सीरीज बोर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या सीरीज बनाकर भी कर सकते हैं चेक, कोई बड़ी बात नहीं है। तो सबसे पहले तो आपने देखना है कि इसमें दो तारे आपस में पूरी तरह से शॉर्ट कौन सी बोलती हैं। जैसे इस तरह से बोल रही है, थोड़ी बैटरी डाउन है हमारी, दस बारह ओम दिखा रहा है, ये हमने आपस में मिला रखी है। तो आप आपस में मिला के देख लें, जितना आपका मीटर बता रहा है उतनी ही कौन सी दो तारे बोलती हैं। तो आप कोई भी रैंडमली चेक कर लें, यहाँ नहीं बोल रही है, ये भी नहीं बोल रही है, अब ये बची है। तो यह, यह देखिए, यह दोनों तारे आपस में बिल्कुल शॉर्ट बोल रही हैं, यानी इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ये दोनों तारे ही एक ही जगह से जुड़कर आ रही हैं मोटर में से। तो इन दोनों तारों में से एक हमें कोई भी कैपेसिटर के लिए ले लेनी है और एक ले लेनी है मेन के लिए। ये हमारी दो तारे हो गई, एक कैपेसिटर के लिए, एक मेन के लिए। अब दूसरा हम यहाँ चेक करेंगे तो दूसरी कोई भी तार हम उठाएंगे और मेन वाली जो हमने रखी है उसके साथ हम चेक करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक सौ पिचासी ओम्स की रीडिंग आ रही है और बैटरी का इंडिकेशन भी आ रहा है, तो इसीलिए थोड़ी रीडिंग गलत बता रहा है, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने बहुत ज़्यादा फर्क आपको दिखाई देगा। तो आपने देखा एक सौ तो ये हमारा मीटर लगता है कुछ बैटरी वीक की वजह से कुछ ठीक नहीं दे रहा है रीडिंग। तो हम दूसरा मल्टीमीटर ले लेते हैं साथियों, कोई भी ले सकते हैं आप, एक्स वाई जेड कोई भी मल्टीमीटर हो या फिर सीरीज बोर्ड भी आप ले सकते हैं। तो अब आप देखें, यह दोनों तार तो हमने ली थी कैपेसिटर और मेन के लिए। एक बारी फिर से देख लेते हैं कि दोनों आपस में एक हैं या नहीं है। तो आप देख सकते हैं दोनों आपस में एक हैं। तो उसके बाद हम दूसरी तार लेंगे और इसके साथ हम दूसरी तार हम लेंगे और इसके साथ चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं एक सौ तिहत्तर ओम्स की रीडिंग आ रही है। और इसके साथ ही हम कैपेसिटर वाली के साथ दूसरी तार को चेक करके देखेंगे, या किसी भी तार, ये दोनों तो एक ही आप देख सकते हैं, तो किसी के साथ भी कैपेसिटर वाली को चेक करके देखेंगे तो आप देखेंगे कि कैपेसिटर वाली में सीधी डबल से ज़्यादा या डबल के आसपास ओम्स आएँगे। तो जगह आपने देखा तीन सौ बावन आ रहे हैं, तो डबल से भी ज़्यादा या उसके आसपास ही हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि जहां पर जिन दो तारों में, एक तो दो तारों में आएगा शॉर्ट, ये शॉर्ट आ रही है आपस में मिली हुई है, और दो तारों में आएगी रीडिंग कम। जिन दो तारों में रीडिंग कम आएगी वह दो तारें आपकी मेन की हैं, यहाँ आप मेन दे सकते हैं। और इन दो तारों में रीडिंग ज़्यादा है, साढ़े तीन सौ करीब है, तो यहाँ आप कैपेसिटर जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इसके लिए हम इस पे स्लीव चढ़ा देंगे और कैपेसिटर को जोड़ देंगे। एक बार कैपेसिटर जोड़कर इसको चलाकर देखते हैं साथियों, यह कैसा चलता है या चलती है मोटर। तो यहाँ हम कैपेसिटर को जोड़ देंगे, कैप भी लगा देते हैं इसके ऊपर। तो ये हमने कैपेसिटर की तार साथियों जोड़ दी है और ऊपर से हम लगा देंगे इसकी कैप। ये लग गई साथियों कैप। अब हम इन दो तारों में मेन देंगे और इस मोटर को चला के देखेंगे कि क्या ये मोटर ठीक हो गई है या नहीं हुई है। तो यह हमारी तार है, तो यहाँ हम जोड़ देते हैं।
और अपने स्विच बोर्ड में इसको लगा देते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने स्विच बोर्ड में यहाँ लगा दी है। स्विच को ऑन करेंगे, तारे देख लें ऑन करने से पहले कि ये अलग रहें मेन की तारें। और यह है मोटर। और अब हम देखेंगे इसको ऑन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि मोटर चल चुकी है। तो मोटर चल रही है साथियों। तो मोटर ये हमारी ठीक हो गई है। इतनी ज़्यादा कुछ बड़ी प्रॉब्लम aluminium वाली मोटरों में होती नहीं है। तो तो जैसा कि हम हम सभी को बताया जाता है या हमें समझाया जाता है कि कॉपर winding ये और aluminium winding ये, तो ऐसा सचमुच में नहीं है साथियों। aluminium winding में कुछ जानबूझकर कमियां छोड़ी जाती हैं जो ये जल्दी खराब हो जाए। तो आप अगर उन कमियों को ठीक कर दें, धागे को अच्छी तरह बांध दें, वार्निश वगैरह इसमें कर दें, तो ये बहुत ही अच्छी चलेगी। एल्युमिनियम या कॉपर से मोटर की लाइफ पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। आज की वीडियो में इतना ही साथियों। जय हिंद, जय भारत।